2014 के बाद से भारतीय रेल ने नई लाइन विछाने से लेकर डेज परिवर्तन और दोरी करण कार्यों को दोगुनी तेजी से पूरा किया है। इस बीच चारधाम रेल लिंक जैसी कई महत्वा कांशी परियोजनाओं की भी शुरुवात की गई है। लेकिन इन सभी कारियों के लिए साइट सर्वेक्षन और मान चितरन एक जटिन और लंबा समय लेने वाली प्रक्रिया है। इस समस्या को दूर करने के लिए रेलवे बोड ने सर्वेक्षन कार्य में आधूनिक तक्नीक के इस्तिमाल का अध्याइन और मुलियांकन करने के लिए एक कमैटी का गठन किया। जिसने भारत और विदेशों में इन कारियों के लिए इस्तेमाल की जा रही विभिन टक्नीकों का तुलनात्मक अध्यायन कर, साल 2020 में अपनी रिपोर्ट पेश कर दी, जिन में परियोजना आधार पर बेहतर टक्नीकी विकल चुनने के सुझाब दिये गए हैं। साइट, सर्वेक्षणों और मान्चितरण के लिए पारंपरिक सर्वेक्षण तक्नीक और सैटलाइट इमेजरी के अलावा ड्रोन फोटोग्रोमेट्री, कम्प्यूटराइजड 3D इमेजरी, डी जी पीएस और लाइडार जैसी अध्याधूनिक तक्नीके इस्तिमाल की जा सक इनमें डिजिटल भूस्थानिक डेटा पहले चरण में सर्वेक्षण कार्य को काफी आसान कर सकता है। भारती रेल अपनी आगामी परियोजनाओं के लिए अब इन नवीन और ज्यादा सठीक सर्वेक्षण तक्नीकों के इस्तिमाल पर जोड़ दे रही है, जिससे परियो तक्नीक द्वारा भारत सरकार की संपोर भारत को रेल नेटवर्क पर लाने की योजना साकार होगी। अब अध्याधूनिक सर्वेक्षण तक्नीक की मदद से ज्यादा तेजी से तोड़ेगी भारती रेल।